प्रश्न नंबर एक, bazar Darshan पाठ के जो लेखक हैं वो कौन हैं? ऑप्शन नंबर एक है अज्ञेय, दूसरा है jainendra Kumar, तीसरा यशपाल, चौथा है रामवृक्ष बेनीपुरी। तो जो bazar Darshan पाठ के जो लेखक हैं वो हैं हमारे jainendra Kumar जी, जिसके बारे में हमने, जिनके बारे में हमने पूरा जीवन परिचय भी पढ़ा है। पाठ को समझने से पहले आप उसे जरूर एक बार जीवन परिचय पढ़ें। जीवन परिचय पढ़ने से आपको, अ, jainendra Kumar जी के विषय में अधिकतर जानकारी हो जाएंगी, जिससे संबंधित यहाँ पर और भी प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। तो जीवन परिचय जरूर पढ़ें। और यहाँ पर हमें पता लगता है पहले प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है jainendra Kumar. Bazar Darshan पाठ के लेखक कौन है? jainendra Kumar जी। प्रश्न नंबर दो, ये पाठ गद्य लेखन की कौन सी विधा में है? संस्मरण है, कहानी है, निबंध है, उपन्यास है। तो ये निबंध शैली में लिखा गया है। जो ये पाठ है क्या, bazar Darshan, ये निबंध शैली में लिखा हुआ है। निबंध ये वो निबंध नहीं है, बच्चे समझ रहे होंगे जो आपको परीक्षाओं में निबंध पूछा जाता है। ये निबंध है एक शैली, शैली यानी कि तरीका, जैसे आप कहानी समझते हैं, उपन्यास समझते हैं, एकांकी समझते हैं, नाटक समझते हैं, वैसे ही निबंध होता है, थोड़ा सा टफेस्ट शैली होती है। अगला प्रश्न है, बाजार का पोषण करने वाले अर्थशास्त्र को लेखक ने क्या नाम दिया है? बाजार का पोषण यानी बाजार जो है चलता रहता है। क्यों चलता रहता है? क्योंकि खरीदार आते रहते हैं और बेचने वाले जो है अपने बिजनेस को बढ़ा रहे हैं। ऐसे अर्थशास्त्र को लेखक जो है क्या कहते हैं? नीति शास्त्र, अनीति शास्त्र, बाजार शास्त्र या फिर समाज शास्त्र। तो ऐसे शास्त्र को अनीति शास्त्र कह रहे हैं लेखक। क्यों कह रहे हैं? क्योंकि उन्होंने पाठ में बताया कि किस तरीके से बाजार जो है वो लोगों को धोखा देता है, अपनी चमक दमक में लोगों को फंसाता है और लोग जो हैं वो अपनी ज़रूरतों को ध्यान में ना रख के बल्कि उनकी इस बाजार की चमक धमक में फंस कर अपना पैसा जो है वहाँ पर व्यर्थ ही नष्ट करते हैं। और इस तरीके से हमें वहाँ पर चूरन वाले की भी चर्चा मिलती है, जो अपने ज़रूरतों को जानता है, बाजार में जाता है और उसको चमक धमक बिल्कुल अपनी ओर आकर्षित नहीं कर पाती। तो इस तरीके से जो बाजार जो अपनी चमक धमक में लोगों को फंसाता है, वो उसकी वजह से जो लेखक हैं वो इस अर्थशास्त्र को अनीति शास्त्र कहते हैं। चौथा है, सविशेष शब्द में उपसर्ग क्या है? तो यहाँ पे सविशेष शब्द है, आप इसमें उपसर्ग क्या बताएंगे? तो इसमें जो उपसर्ग है वो है स। अब कैसे उपसर्ग निकलेगा इसके बारे में भी वीडियो बनी हुई है, आप चैनल पर जरूर देखें वीडियोस, आपको शॉर्ट्स बहुत सारे मिल जाएंगे इस पर, जहां पर आपको उपसर्ग और प्रत्यय बहुत अच्छे से समझाया हुआ है। फिलहाल हम यहाँ पर देखते हैं सविशेष।
जब हमें उपसर्ग निकालना होता है तो उपसर्ग ये याद रखिए कि उपसर्ग आगे लगता है, तो उपसर्ग आगे लगता है तो हमें पीछे से एक ऐसा वर्ड निकालना है जिसका मीनिंग हो। विशेष यहाँ पर निकलता है विशेष। अब आप देखेंगे कि शेष भी निकलता है एक वर्ड, बच्चे कहेंगे, लेकिन जो ये सवी है ये कोई उपसर्ग नहीं होता है। अब आपको यहाँ पर एक तरीका बताया जा रहा है कि आप उपसर्ग निकाल सके, तो इसका मतलब ये नहीं कि आप जो है कोई भी वर्ड पीछे से निकाल देंगे और पीछे से निकालने से आपके पास जो आगे उपसर्ग बचता है वो बहुत ही गड़बड़ सा आप कोई उसमें सेटलमेंट कर लें। तो सविशेष यहाँ पर अगर बात की जा रही है तो आपको अगर ये नहीं पता है कि प्रॉपर उपसर्ग वर्ड इसमें से कौन सा होता है, क्योंकि उपसर्ग के बहुत सारे शब्द होते हैं, बच्चे उन्हें नहीं याद करते हैं, वो कोई ट्रिक यूज़ करते हैं, वो कोई तरीका यूज़ करते हैं। और या फिर यहाँ पर एक ट्रिक हमने जो यूज़ की कि पीछे से जो एक जिसका अपना एक प्रॉपर मीनिंग हो वो वर्ड आप रिमूव करें, देन आपके पास जो बचा वो आपका उपसर्ग हो गया। तो अब जैसे हमने पीछे से विशेष निकाल लिया, कुछ बच्चे इसमें से शेष भी निकाल लेंगे। तो शेष निकलने के बाद आपके पास बचा सवी, सवी जो कि कोई यहाँ पर उपसर्ग नहीं होता, लेकिन आपको ऑप्शन दिया हुआ है, बच्चे सोचेंगे कि ये सही उत्तर मुझे मिल गया है, इसलिए आपको उपसर्ग भी मालूम होने चाहिए कि उपसर्ग कौन-कौन से होते हैं। तो यहाँ पर सविशेष जो है, जो वर्ड है इसमें विशेष जो है एक प्रॉपर वर्ड है और स जो है इसके आगे उपसर्ग लगा है। प्रश्न नंबर पाँच, लेखक के मित्र ने खरीदारी का श्रेय किसे दिया? जब लेखक पाठ में हमें बाजार के बारे में बताते हैं, खरीदारी के बारे में बताते हैं, तो वो ये चर्चा भी करते हैं कि खरीदारी का जो पूरा श्रेय है वो किसको देते हैं, स्वयं को देते हैं, मित्र को देते हैं, अपनी पत्नी को या फिर लेखक को। तो वो खरीदारी का सारा श्रेय जो है अपनी पत्नी को भी दे, अपनी पत्नी को देते हैं। जैसा कि बहुत आप देखेंगे आज के टाइम में सोशल मीडिया पर भी मीम्स पढ़िए, पत्नी जो है बहुत पैसा खर्च कराती है, इस वजह से चीज़ें जो हैं वहाँ पर कनेक्ट हो जाती हैं। तो खरीदारी का जो श्रेय है, चाहे आप श्रेय दे दीजिए चाहे ब्लेम कर दीजिए, वो सीधे कहाँ आता है, पत्नी के ऊपर आता है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर ये कनेक्ट कर लेंगे, आपको उत्तर मिलेगा। प्रश्न नंबर छः, लेखक ने किसे पावर कहा है? पावर की बात की है लेखक ने पाठ में, तो उन्होंने पावर किसे कहा है? तो उन्होंने पावर किसको कहा है? पैसे को कहा है। लेखक को ऐसा लगता है कि जो पावर होती है वो पैसे की होती है, जो कुछ होता है वो पैसा होता है। प्रश्न नंबर सात, बाजार को शैतान का जाल किसने कहा है? शैतान का जाल जिसमें कोई व्यक्ति फंस जाए तो वो निकल नहीं सकता, वैसा ही जाल जो है बाजार को समझते हैं लेखक। किसने कहा ये बात? लेखक ने, पत्नी ने, मित्र ने या फिर किसी ने नहीं? तो जो बाजार का, बाजार को शैतान का जाल कहा है वो किसने कहा है? मित्र ने कहा है।
प्रश्न नंबर आठ, लेखक क्या खाली लेकर बाजार ना जाने को कहता था? यानी लेखक जो है पाठ में ये बताते हुए नजर आते हैं कि बाजार जब भी व्यक्ति जाए तो उसके पास अपने ज़रूरतों की लिस्ट लिस्ट होनी चाहिए, जिससे कि उसे पता हो कि उसे चीज़ों कौन सी चीज़ों की ज़रूरत हो। बेवजह बाजार में जाकर अगर आप खड़े होंगे तो बाजार की चमक में फंसकर आप फालतू चीज़ें ही खरीदा करेंगे। तो लेखक का मानना है कि लोगों के पास अपनी ज़रूरतों की लिस्ट होनी चाहिए। तो अब यही से प्रश्न बनता है, लेखक क्या खाली लेकर जाना जो है बाजार जाने को मना करते हैं? मन है, थैला है, या फिर पर्स है, या फिर बर्तन है। पहली बात तो हम बाजार बर्तन लेकर जाएंगे नहीं, पर्स खाली लेके जा नहीं सकते। पर्स खाली लेके जाएंगे तो हम पे कैसे करेंगे? और थैला तो खाली ही जाता है, तभी आप बाजार से सामान खरीदेंगे। थैला भर के ले जाएंगे तो बाजार जाने की जरूरत क्या है? तो मन खाली नहीं होना चाहिए। मन खाली होने का क्या मतलब है कि मन में आपको पता होना चाहिए कि मेरी ये ज़रूरतें हैं, ये चीज़ें मेरे पास नहीं, मुझे बाजार जाना है और ये चीज़ें लेनी है। तो मन नहीं खाली होना चाहिए। अगर आप खाली मन से जाएंगे, देख लेंगे वहीं बाजार में कुछ ले लेंगे अगर कुछ काम की चीज़ दिख गई तो। अगर आप इस मूड से जाएंगे तो आप बाजार में जाएंगे, सिर्फ पैसा वेस्ट करेंगे। लेकिन आपको पता है कि आज घर में चीनी, दूध, नमक कुछ भी नहीं है, सब्जी नहीं है, दालें नहीं है, या फिर आप अपने पर्सनल यूज़ की चीज़ें लेने जा रहे हैं वो नहीं है, तब आप बाजार जाएं जहां आप अपनी ज़रूरतों की चीज़ों को खरीदा करेंगे। प्रश्न नंबर नौ, पाठ में लेखक के कितने मित्रों का जिक्र हुआ है? तो पाठ में लेखक ने अपने मित्रों का जिक्र किया है। अब वो कितने लेखकों का जिक्र किया है उन्होंने वहां पर? तो उन्होंने दो लेखक अपने मित्रों का जिक्र किया है। प्रश्न नंबर दस, bazar Darshan पाठ के लेखक ने किसका वर्णन किया है? उपभोक्तावाद, सांप्रदायिकता, जातिवाद, बाजार के जादुई प्रभाव। जातिवाद, सांप्रदायिकता तो बिल्कुल भी नहीं है। उपभोक्तावाद की थोड़ी बहुत चर्चा हुई है, लेकिन bazar Darshan पाठ में जो है लेखक ने मेनली किस बात की चर्चा की है? तो वो किस बात की चर्चा की है लेखक ने? लेखक ने की है बाजार के जादुई प्रभाव का, कि किस तरीके से बाजार जो है अपना जादुई प्रभाव लोगों पर डालता है। प्रश्न नंबर ग्यारह, बाजार का जादू का प्रभाव पाठ में किस पात्र पर नहीं पड़ता है? जब पाठ में लेखक बाजार के जादू की बात करते हैं कि किस तरीके से बाजार की चमक दमक जो है लोगों पर इतना प्रभाव डालती है कि लोग जो है बेवजह की चीजें जो है खरीदते चले जाते हैं। अब इसका प्रभाव किसके ऊपर नहीं पड़ रहा है पाठ में ये भी बताया, तो वो कौन है जिसके ऊपर नहीं पड़ रहा? वो है भगत जी, चूरन वाले, जो सिर्फ अपनी चीजों को, जरूरत की चीजों को लेने के लिए जाते हैं, लेकर सीधा बाजार से अपने जगह पर आते हैं। प्रश्न नंबर बारह, लेखक ने चूरन वाले को अकिंचितकार कहा है जिसका अर्थ है, यानी लेखक ने चूरन वाले को अकिंचितकार कहा है जिसका क्या मीनिंग होता है? व्यापारी, ठग, अर्थहीन या फिर भिखारी। देखिए भिखारी तो बिल्कुल भी, जिस तरीके से लेखक ने चूरन वाले के बारे में पाठ में हमें बताया है, वो भिखारी तो बिल्कुल नहीं है, ठग भी नहीं है, व्यापारी तो है, लेकिन यहाँ पर इसका क्या मीनिंग है हमें ये बताना है मेनली, तो वो अर्थहीन है।
प्रश्न नंबर तेरह, bazar Darshan का प्रतिपाद्य क्या है? bazar Darshan का जो पाठ हमने पढ़ा है, उसमें जो विषय हमने पढ़ा है उसका क्या प्रतिपाद्य है? बाजार ना जाने की सलाह, बाजार से लाभ, बाजार जाने की सलाह, बाजार के उपयोग का विवेचन। तो बाजार ना जाने की सलाह देने से क्या मतलब बनता है? बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि बाजार जाएगा व्यक्ति अपनी ज़रूरतें को तो पूरा करने के लिए बाजार जाएगा ही जाएगा। बाजार से लाभ क्या है लोगों को मालूम है, वो लेखक नहीं बता रहे हैं यहाँ पर। बाजार जाने की सलाह भी नहीं दे रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर लोगों को बाजार जाना है या ना नहीं जाना है, लोगों का अपना पर्सनल थॉट होता है, अपने पर्सनल वो उनका पॉइंट ऑफ व्यू होता है, वो जाएं या ना जाएं। तो यहाँ पर सलाह देने का कोई मतलब नहीं बनता। लेखक जो है वो पाठ में हमें यहाँ पर ये बता रहे हैं कि बाजार का जो उपयोग है, यानी उसको यूज़ करने का जो तरीका है वो कैसा होना चाहिए, उसका वो विवेचन कर रहे हैं। जहाँ पर उन्होंने बताया कि बाजार में आपको तभी जाना चाहिए जब आपका मन खाली ना हो, आपको अपनी ज़रूरतें मालूम हो, आपको अपनी ज़रूरतें मालूम है कि आपको ये चीज़ें लेनी है, आप तभी बाजार जाएँ। बिना ज़रूरत के बाजार में जाएंगे तो आपकी सिर्फ जेब भरी होगी, आप तभी ये कर पाएंगे। चीज़ें लेते जाएंगे, आपका मन नहीं भरेगा। आपकी जेब खाली होगी तो आप बाजार जाएंगे, आपको चकाचौंध अपनी ओर खींचेगी, लेकिन आप कुछ नहीं ले पाएंगे क्योंकि आपकी जेब खाली है। और इसी वजह से जेब खाली होने के टॉपिक से ही फिर लेखक जो है वो पैसे के पावर को भी समझाने लग जाते हैं। प्रश्न नंबर चौदह, बाजार में जादू को कौन सी इंद्रिय पकड़ती है? हमारे कौन से सेंसेस जो हैं उसको ज़्यादा कैच करती हैं बाजार के जादू को? पाठ में हमें लेखक ये भी बताने की, समझाने की कोशिश कर रहे हैं। तो वो कौन सी इंद्रिय है जो हम हम बाजार में जाते हैं तो उसका जादू हमें जो है अट्रैक्ट कर लेता है, तो वो है आंखें हमारी। नाक का क्या काम है? हाथ से तो हम लेन देन कर ही रहे हैं, लेकिन बिना देखे आप हाथों का इस्तेमाल भी नहीं कर सकते चीज़ों के खरीद फरोख्त में। और पैर तो सिर्फ जाने के लिए काम आएंगे, इधर उधर आप देख सकते, इधर उधर की दुकानों में जाएंगे, शॉप पर जाएंगे, मॉल में जाएंगे, जाने का काम करेंगे। खरीद फरोख्त का काम तो आपकी आंखें करेंगी जब तक उन्हें देखकर अट्रैक्ट नहीं होंगी और आप उनके पीछे भागेंगे नहीं। तो जो हमारी इंद्रिय आंख है वो सबसे पहले इस बाजार के जादू में फंसती हैं। प्रश्न नंबर पंद्रह, bazar Darshan पाठ के आधार पर धन की ओर कौन झुकता है? पाठ में हमें लेखक ये बताते हैं कि धन की ओर जो है सबसे ज़्यादा कौन झुकता है, कौन सबसे ज़्यादा पैसे को वैल्यू करता है या उस पैसे को ही सब कुछ मानता है। निर्धन, निर्बल, विवश या फिर असहाय। पाठ में अब लेखक जो है हमें ये बताते हैं कि जो धन की ओर कोई झुकता है तो वो कौन है? निर्बल। निर्बल जो है विवश होकर धन की ओर झुकता है और उसको अगर पैसे की जरूरत है तो किस तरीके से व्यक्ति को जीवन में पैसे कमाने के लिए या फिर उसे पाने के लिए झुकना पड़ता है। निर्बल व्यक्ति ही जो है मजबूर होता है उसके आगे झुकने को। प्रश्न नंबर सोलह, लेखक के मित्र ने बाजार को किसका जाल कहा है? अब लेखक के जो मित्र हैं वो बाजार को किसका जाल बताते हैं? जी का जंजाल, धन का जंजाल, शैतान का जाल।
प्रणत पाल। तो अभी हमने पिछला ही प्रश्न पढ़ा है जहाँ पे ये प्रश्न पूछा था कि बाजार को शैतान का जाल किसने कहा है? लेखक ने कहा है, उसके मित्र ने कहा है। तो फिर हमने पढ़ा था कि उसके उनके मित्र ने कहा है। तो यहाँ पे वही प्रश्न दूसरी तरीके से बता दिया गया है कि उनके मित्र ने शायद बाजार को किस चीज़ की संज्ञा दी है? शैतान का जाल कहा है उसे। प्रश्न नंबर सत्रह, भारत सरकार ने jainendra Kumar को कौन सी उपाधि प्रदान की थी? पद्मश्री, पद्म भूषण, पद्म सेवा या फिर वीर चक्र। तो जो इसका सही उत्तर है वो है पद्म भूषण। भारत सरकार ने jainendra Kumar को पद्म भूषण से सम्मानित किया था, उनको ये उपाधि दी थी। प्रश्न नंबर अट्ठारह, लेखक के अनुसार संयमी लोग कैसे होते हैं? संयमी जिनको कंट्रोल है कि हाँ ये चीज़ें हमें करनी है और ये चीज़ें नहीं करनी। तो लेखक के अनुसार जो लोगों अपने इमोशंस को, अपनी ज़रूरतों को, इच्छाओं को उन्हें कंट्रोल करने आता है, वो लोग कैसे होते हैं? लेखक के अनुसार बात हो रही है यहाँ पर। तो वो लोग कैसे होते हैं? वो फिजूल सामान को फिजूल ही मानते हैं, जो पाठ में हमें बताया गया है। यानी कि वो अगर कंट्रोलिंग पावर है उनमें तो उनको ये पता है कि कौन सी चीज़ें सही है और कौन सी चीज़ें बेकार हैं। तो वो लोग कैसे होते हैं? वो फिजूल सामान को फिजूल मानते हैं। प्रश्न नंबर उन्नीस, पैसे की परचेजिंग पावर के प्रयोग में क्या है? यानी जो पैसा है उसके पास परचेजिंग पावर है, आपके पास पैसा है तभी आप कुछ खरीदेंगे, वही पावर है। तो पैसे की जो परचेजिंग पावर है उसके प्रयोग में क्या है? तो पैसे की जो परचेजिंग पावर है उस पावर में पावर का रस है। पावर क्या है एक्चुअल में उससे समझ में आता है। तो पैसा जो है उसकी परचेजिंग पावर से पावर का जो मीनिंग है वो समझ में आता है। प्रश्न नंबर बीस, और पैसा होता और सामान होता आता, और पैसा होता तो और सामान आता, क्या देखकर लेखक ने ऐसा सोचा? तो अब ये भी बात होती है पाठ में कि आप जब बाज़ार में जाएंगे, आप बिना मन के जाएंगे, आपकी जेब भरी होगी तो आप चीज़ों को देखेंगे, आपको ये भी अच्छा लगेगा, वो भी अच्छा लगेगा और आप हर चीज़ खरीदेंगे। और उसके बाद आप ये भी सोचेंगे कि और भी पैसा होता तो मैं और भी चीज़ें खरीद लेता। तो इस तरीके, तो ये क्या देखकर लेखक ऐसा सोचता है? तो लेखक जो है ये सारी चीज़ें किसे देखकर बोलता है? मित्र के खरीदे हुए सामान और मनी बैग को देखकर। तो खरीदे हुए सामान और मनी बैग को देखकर। जाहिर सी बात है आम इन, आम इंसान भी यही करता है कि आप अपना पर्स देखेंगे, आप अपना वॉलेट देखेंगे, पैसा नहीं है, आप सोचेंगे और पैसा होता तो मैं और भी खरीद लेता। खरीदे हुए सामानों को देख के लगता आपने आज कितनी अच्छी शॉपिंग की है, तो ऐसा आप तभी बोलेंगे और पैसा होता तो मैं और सामान खरीद लेता। प्रश्न नंबर इक्कीस, सामान जरूरत के हिसाब से नहीं बल्कि किस हिसाब से आता है? प्रश्न नंबर इक्कीस का जो सही उत्तर है वो क्या होगा? परचेजिंग पावर।
यानी आपके पास पैसा कितना है उस हिसाब से चीज़ें खरीदी जाती हैं। प्रश्न नंबर 22, बाजार में सामान को कैसे रखा जाता है? बाजार में सामान को सजा धजा कर रखा जाता है ऑब्वियसली, जिससे कि कोई भी कस्टमर आए, अट्रैक्ट हो और उसे खरीदने को मजबूर हो जाए। प्रश्न नंबर 23, बाजार का जो आमंत्रण है वो कैसा होता है? तो वो बाजार का जो आमंत्रण होता है वो मूक होता है और चाह जगाने वाला होता है, यानी कि वो शांत होता है, शांत या फिर मूक और चाह जगाने वाला होता है। प्रश्न नंबर 24, पाठ के अनुसार चाह का क्या अर्थ है? पाठ में जो हमें बताया गया है उसके अनुसार जो है वो चाह का क्या अर्थ होता है? तो चाहत का मतलब क्या होता है? आप चीज़ों को चाहते हैं कि मैं ले लूं, यानी वो चीज़ नहीं है इसलिए आप इच्छा कर रहे हैं, तो चाह का मतलब क्या हो गया? अभाव। कहाँ खड़े होकर व्यक्ति बाजार को देखता है? कहाँ खड़े होकर व्यक्ति जो है बाजार को देखता है? तो वो चेक बाजार में खड़ा होकर देखता है। कौन मनुष्य को असंतोष, तृष्णा और ईर्ष्या से घायल करके बेकार बनाता है? यानी ऐसी कौन सी चीज़ें जिससे व्यक्ति को सेटिस्फेक्शन नहीं होती, उसको चीज़ें कम ही लगती हैं। तृष्णा यानी इच्छाएं पूरी होती नहीं है, ईर्ष्या होती है, जलन होती है, उससे वो घायल होता है और बेकार बनता चला जाता है। तो बाजार का जादू है, वो बाजार का जादू जो है। लेखक के दूसरे मित्र ने बाजार से क्या खरीदा? जो लेखक के दूसरे मित्र की बात हुई तो उन्होंने बाजार से क्या खरीदा? उन्होंने बाजार से कुछ भी नहीं खरीदा, क्योंकि उनको मालूम है अपनी ज़रूरतें। प्रश्न नंबर 28, मनुष्य को सब और की चाह कब घेरती है? यानी मनुष्य चाहता है ये भी ले ले, वो भी ले ले, हर इच्छा है उसे, हर चीज़ पाने की इच्छा है, उसको अपनी ज़रूरतों के अनुसार नहीं, जितनी चादर उतना पैर पसारने वाली चीज़ों को की जानकारी नहीं है, उसे हर चीज़ चाहिए। तो जब मनुष्य जो है वो सब और की चाह उसे कब घेरती है ऐसा? तो जब उसे ज़रूरत का ज्ञान नहीं होता, ज़रूरत के ज्ञान का अभाव। प्रश्न नंबर 29, लेखक के अनुसार बाजार कैसा होता है? तो बाजार जो है लेखक के अनुसार जादुई होता है, जो अपने जादू से लोगों को फंसाता है। प्रश्न नंबर 30, बाजार के जादू की तुलना किससे की गई है? बाजार के जादू की तुलना जो है वो चुंबक से की गई है, मैग्नेट। चुंबक जिस तरीके से खींचता है, आकर्षण अपना निकालता है, उस वजह से दूसरा चुंबक भी खींचता चलाता है, वैसे ही बाजार का जादू होता है। इस जादू की क्या मर्यादा है? यानी जो बाजार है उस बाजार की जादू की क्या मर्यादा है? जब जेब और खाली मन का असर करता है, यानी कि जब जेब और खाली मन आप पर असर करे, यानी जेब भरी हो और मन खाली हो, तो इसकी यही मर्यादा है। यानी कि जब तक जेब भरी है तब तक इसका जादू चलता रहेगा और मन खाली है तब तक इसका जादू चलता रहेगा। जब आपकी जेब खाली होगी तब आप कुछ नहीं कर पाएंगे, आप सिर्फ चीज़ों को देखेंगे, आपके मन में इच्छा ही बन के रह जाएगी और आपको पता है कि आपकी ज़रूरत क्या है, आप वही चीज़ें खरीदेंगे। प्रश्न नंबर बत्तीस, भरे मन से बाहर जाने पर क्या होगा? तो भरे मन से बाहर जाने से क्या होगा? बाजार के जादू से आप बच जाएंगे। बाजार की आलसी कृतार्थता किसमें है? जो बा, बाजार का आलसी कृतार्थता है वो ज़रूरत के समय काम आना है। यानी कि बाजार की असली ज़रूरत क्या है? जब हमें चीज़ों की ज़रूरत हो और वो सही टाइम पर अवेलेबल हो, तो ज़रूरत के समय काम आना। शून्य होने का अधिकार किसके पास है? यानी शून्य कौन हो सकता है, ये भी हमने पाठ में पढ़ा है। यानी कि लेखक हमें समझाना चाहते हैं कि इच्छाएं तो हमारे मन में जागेंगी, लेकिन हम उन इच्छाओं को दबा नहीं सकते। हमारा मन जो है वो शून्य नहीं हो सकता है, ब्लैंक नहीं हो सकता। हम अपने दिमाग को ब्लैंक नहीं कर सकते, वो सिर्फ उसकी पावर जो है वो ईश्वर के पास है। अगर हमारा दिमाग ब्लैंक हो जाएगा तो फिर कुछ आ, आप एग्जिस्ट ही नहीं कर सकता है। तो आपके दिमाग में चीज़ें बहुत आएंगी, आपको अपने आप को कंट्रोल करना आना चाहिए, चीज़ों को आप आपको अपनी ज़रूरतें मालूम होनी चाहिए। तो पाठ में लेखक ये भी समझाते हुए नजर आते हैं। तो शून्य होने का अधिकार किसके पास है? ईश्वर के पास। कृश का अर्थ क्या होता है? तो कृश का अर्थ जो है क्या होता है, यहाँ पर बताया गया पाठ में जो, वो होता है कमजोर। क्या लेखक मन को बंद करने की सलाह देता है? यानी पाठ में जब लेखक मन को शून्य करने वाली बातें जब चलती हैं तो लेखक हमें क्या सलाह देता है कि मन को हमें एकदम शून्य कर देना चाहिए? उसका अधिकार तो परमात्मा के पास है, लेकिन क्या हमें अपने मन को एकदम शून्य कर देना चाहिए? तो लेखक क्या कहता है? लेखक बिल्कुल नहीं कहता कि मन को शून्य करे। मन को किस बात की छूट नहीं होनी चाहिए हमारे? तो मन को मनमानेपन की छूट नहीं होनी चाहिए। प्रश्न नंबर अड़तीस, लेखक के पड़ोस में कौन रहता था? लेखक के पड़ोस में भगत जी रहते थे। भगत जी कौन? चूरन वाले। प्रश्न नंबर उनतालीस, भगत जी क्या बेचते थे? चूरन बेचते थे। भगत जी की हर दिन कितनी कमाई होती थी? तो भगत जी की हर दिन छह आना कमाई हुआ करती थी।
उनकी वही ज़रूरत हुआ करती थी, वो उतना कमाते थे और संतुष्ट रहते थे, जिसके जरिए हमें पाठ में ये सीख दी गई है कि हम व्यक्ति को अपनी इच्छाओं पर काबू कितना रखना चाहिए, उसे ज़रूरतों का ज्ञान होना चाहिए। प्रश्न नंबर इकतालीस, लेखक के अनुसार वे अगर व्यवसाय का गुण पकड़ते तो आज उनकी क्या हालत होती? तो अगर वो व्यवसाय का गुण पकड़ लेते तो आज वो अमीर होते, लेखक के अनुसार। लेखक कितने सालों से भगत जी के पड़ोस में रहते हैं? लेखक जो हैं दस सालों से भगत जी के पड़ोस में रहते हैं। प्रश्न नंबर तिरालीस जो है क्या है? भगत जी चूर्ण किस में रखकर बेचते थे? पेटी में रखकर बेचते थे। छह आने कमाई होते ही बचे चूरन का वो क्या करते थे? छह आने कमाने के बाद जो भी चूरन बचता था वो बच्चों में मुफ्त बांट दिया करते थे, फ्री। अगला है, उनके चूरन से लोग बीमार पड़ जाते थे या नहीं? तो उनके चूरन से लोग क्या बीमार हो जाया करते थे? बिल्कुल भी नहीं। प्रश्न नंबर छियालीस, लेखक भगत जी को श्रेष्ठ क्यों मानते हैं? लेखक जो कि भगत जी की चर्चा करते हुए बताते हैं कि व्यक्ति को ऐसा ही होना चाहिए, उसको अपने मन पर कंट्रोल होना चाहिए, संतुष्ट होना चाहिए, तो वो श्रेष्ठ क्यों मानते हैं? तो वो उन पर बाजार का जादू नहीं चलता, इस वजह से श्रेष्ठ मानते हैं। पैसा किससे भीख मांगता है कि उसे ले लो? तो पैसा जो है वो भगत जी से भीख मांगता है। क्या होता है कि भगत जी जी अपनी ज़रूरत के अनुसार जितना चूरन बेचते हैं, छः आने बिकने के बाद वो उसे बेचना बंद कर देते हैं और फ्री में बाकी बच्चों को बांट देते हैं। इस तरीके से पैसा जो है उनके पीछे भागता है, वो पैसे के पीछे भागते हुए नहीं दिखते। सलज्ज का अर्थ क्या होता है? सलज्ज का मतलब क्या होता है? शर्म से। सलज्ज, लज्ज मतलब लज्जा यानी शर्म, सा मतलब सहित। किसी के द्वारा दिए गए उपकारों को ना मानने वाला क्या कहलाता है? यानी कोई आपके ऊपर उपकार उपकार कर रहा है, आप उसके उपकार को नहीं मान रहे तो वो क्या कहलाता है? तो वो उपकार करने वाला जो है अगर आ, कर रहा है और आप उसे नहीं मान रहे तो वो आप कृतघ्न कहलाएंगे। लेखक के अनुसार किस प्रकार का व्यक्ति धन की ओर झुकता है? तो वो निर्बल व्यक्ति। लेखक ने भगत जी से अभिवादन कैसे किया? लेखक जो हैं वो भगत जी से कैसे अभिवादन करते हैं? वो जय राम कहकर अभिवादन करते हैं। जैसे आप किसी से भी मिलते हैं अपनी जान पहचान वाले, आप कहेंगे नमस्ते, नमस्कार, गुड मॉर्निंग। तो इस तरीके से भगत जी से जो है लेखक जो है वो जयराम कह के अभिवादन करते हैं। बाजार में भगत जी कहाँ रुके? बाजार में जो है भगत जी कहाँ रुकते हैं? पंसारी की दुकान पर। क्यों? क्योंकि उनकी ज़रूरत जो है उन्हें मालूम है और वो पंसारी की दुकान पर ही उनको सामान लेना है। वहाँ से सामान लिया, सामान लेकर बा, बाजार से निकल गए। लेखक के अनुसार भगत जी को क्या चाहिए था? लेखक के अनुसार जो है भगत जी क्या चाहते हैं वो? लेखक के अनुसार भगत जी जो है सिर्फ और सिर्फ बाजार में क्या लेने जाते हैं? भगत जी को क्या चाहिए होता है? तो वो सिर्फ जीरा और काला नमक लेने जाते हैं। लेखक ने दिल्ली के किस बाजार का जिक्र किया है? अब लेखक जो है यहाँ जिस बाजार की चर्चा कर रहे हैं वो दिल्ली के कौन से बाजार की चर्चा कर रहे हैं? तो वो चांदनी चौक की बात कर रहे हैं। बाजार को सार्थकता कौन देता है? यानी बाजार को वैल्यू किनसे मिलती है, किससे मिलती है? तो जो ये जानता है कि उसे क्या चाहिए। यानी बाजार तो एक्चुअल में क्या होता है, गांव में आप देखेंगे ज़रूरत के सामान के लिए दूर दूर तक जाना पड़ता है, लोगों को बहुत तकलीफ होती है। शहरों में इस चीज़ के फ़ायदे होते हैं कि आप कभी भी किसी भी वक्त अपना ज़रूरत के सामान जो है लेने निकल सकते हैं, लेकिन लोग जो है उसके गलत तरीके से उसके उपयोग कर रहे हैं। तो बाज़ार की का असली यूज़ तो वो है कि आपकी ज़रूरत की चीज़ों को तुरंत के तुरंत प्रोवाइड कर सके। तो बाज़ार को सार्थकता कौन देता है? जो अपनी ज़रूरत को जानता है। परचेजिंग पावर वाले लोग बाज़ार को क्या देते हैं? तो जिनके पास परचेजिंग पावर होती है, यानी जिसके पास पैसा होता है, वो बाज़ार को क्या देना देता है? वो बाज़ार को शैतानी शक्ति देता है। जिसके पास पैसा है वो फालतू चीज़ें खरीद रहा है और बाज़ार को इससे पावर मिलती है। बाज़ार का बाजारूपन बढ़ने का असर लोगों पर क्या पड़ता है? बाज़ार का जो बाजारूपन बढ़ता है तो उससे लोगों पर यह असर पड़ता है कि वो ग्राहक की तरह बेचक और ग्राहक की तरह व्यवहार करते हैं। बाज़ार का बाजारूपन बढ़ने पर असर यही होता है लोगों पर कि वो बेचने वाले और ग्राहक की तरह ही व्यवहार करने लग जाते हैं। जिनेंद्र जी का जन्म कहाँ हुआ होता है? जिनेंद्र जी का जो जन्म है, जीवन परिचय के को पढ़ते वक्त हमने उनके जन्म, निधन और उनके जीवन से संबंधित अन्य जानकारियों को भी लिया है। तो यहाँ पे जन्म के विषय में पूछे कि उनका जन्म कहाँ हुआ है, तो उनका जन्म उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ में हुआ है। jainendra Kumar ने उपन्यासों तथा कहानियों के अतिरिक्त किस विधा में सफल रचनाएं की हैं? यानी jainendra Kumar ने बहुत सारी रचनाएं लिखी हैं, उपन्यास लिखे हैं, कहानियां लिखी हैं, लेकिन और कौन सी विधाएं हैं जिसमें उन्होंने सफल रचनाएं भी लिखी हैं? तो वो है निबंध।
जो कि एक पढ़ ही रहे हैं हम, bazar Darshan. तो यहाँ पे bazar Darshan से संबंधित हमने कुछ शॉर्ट question answers लिए हैं, वन वर्ड question answer आप कह सकते हैं, और उसके बाद हमने एमसीक्यूज़ भी कुछ लिए हैं जो इस पाठ से संबंधित थे। I hope कि आपको ये बहुत हेल्प करेगा आपके पाठ को समझने के लिए, आपके प्रैक्टिस के लिए बहुत हेल्पफुल होगा ये। वीडियो अच्छी लग रही है तो इसे जरूर लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते रहें और चैनल के साथ यूं ही बने रहें और वीडियो को और ज़्यादा से ज़्यादा अपना प्यार दें और कमेंट करके हमें।